गाइस आज तक आप लोगों ने कई तरह के व्हीकल देखे होंगे, जिसमें से आप लोगों ने टू व्हीलर और थ्री व्हीलर स्कूटर और बाइक ज़रूर देखे होंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं कार स्टाइल में बनी top three made in India, चीन और जापान की रूफ स्कूटर। इन स्कूटर को कार की तरह डिज़ाइन किया गया है। ये स्कूटर दिखने में काफ़ी स्मार्ट लगता है। अब देखना यह होगा कि आपको कौन सी स्कूटर पसंद आएगी। तो देर न करते हुए शुरुआत करते हैं। Idea electric three wheel cargo scooter. Japan की स्टार्टअप कंपनी आइडिया ने अल्फ़ा नाम से इलेक्ट्रिक थ्री व्हील लॉन्च किया है। आइडिया जापान की एक नया मोबिलिटी ब्रांड है, जिसको 2019 टोक्यो मोटर शो में पेश किया गया था। इस कंपनी का मिशन है ज़ीरो एमिशन व्हीकल को जल्दी मार्केट में लाना है। डायमेंशन की बात करें तो इस व्हीकल की length 6.5 feet, width 2 feet, height 5 feet और 2 फीट की सीट हाइट दी गई है। आइडिया अल्फ़ा स्कूटर में 260 केजी का वेट दिया गया है। इस स्कूटर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें कार्बन फाइबर रूफ दी गई है। इस रूफ को ट्रांसपेरेंट मटेरियल से बनाया गया है, जिससे स्कूटर चालक और पीछे बैठी सवारी का धूप से बचाव होगा। अल्फ़ा व्हीकल को बाइक और स्कूटर के कॉम्बिनेशन से बनाया गया है। इस स्कूटर में एक बड़ी सी विंडशील्ड लगी हुई है, जो एक हार्ड टॉप के साथ जुड़ी हुई है। साथ ही हार्ड टॉप के कारण बारिश में भीगने से भी बच सकते हैं। सीटिंग कैपेसिटी की बात करें तो इस व्हीकल में सिर्फ़ एक ही आदमी सफ़र कर सकता है। इसकी सीट काफ़ी कंफर्टेबल दी गई है। पावर और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो अल्फ़ा स्कूटर में वन के डबल की ब्रशलेस डीसी बिल हब मोटर दी गई है। अल्फ़ा स्कूटर को 70 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड से दौड़ा सकते हो। इसके अलावा कार्गो स्कूटर में 3.85 केडब्ल्यूएच की लिथियम आयन बैटरी दी गई है, जिससे एक बार फुल चार्ज करके 90 किलोमीटर तो नॉन स्टॉप राइड ले सकते हो। चार्जिंग टाइम की बात करें तो इस व्हीकल को 180 मिनट में फुल चार्ज किया जा सकता है। इसके अलावा इस स्कूटर में 420 लीटर का लार्ज कार्गो बॉक्स दिया गया है। कंपनी का कहना है कि इसके कार्गो बॉक्स को कस्टमर ऑर्डर के हिसाब से बनाया जाएगा, जिसमें कस्टमर 220 लीटर, 322 लीटर, 215 लीटर और 160 लीटर में बनाया जा सकता है। इस बॉक्स का पूरा डायमेंशन स्क्रीन पर दिया गया है। इसके अलावा अगर कस्टमर बॉक्स के अलावा फ्लैट लोडिंग हुक भी लगा सकता है। इसके अलावा स्कूटर में तेरह इंच के व्हील लगे हुए हैं। अल्फ़ा roof scooter के फ्रंट में एलईडी हेडलाइट, टर्न इंडिकेटर और रियर में एलईडी टेल लाइट दी गई है। इस स्कूटर के रियर में टिल्टिंग व्हील दिया गया है, जिसकी मदद से स्कूटर को लेफ़्ट या राइट आसानी से झुका सकते हो। अल्फ़ा स्कूटर में फुल कलर एलसीडी मीटर दिया गया है, जिसमें ग्राफिकली रूप से स्पीड, बैटरी लेवल और माइलेज जैसी ज़रूरत की हर चीज़ दिखाता है। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो स्कूटर के फ्रंट और रियर में डिस्क ब्रेक दिया गया है। फीचर्स की बात करें तो स्कूटर में मोबाइल चार्जर के लिए two USB power socket, reverse function और विंडशील्ड एंड रूफ प्रोटेक्शन जैसे फीचर्स दिए गए हैं। लोडिंग कैपेसिटी की बात करें तो ये स्कूटर सौ से डेढ़ सौ केजी का मैक्सिमम लोड उठा सकता है। E Z roof three wheeler. Bharat के Designer Harkaranvir ने एक थ्री व्हील व्हीकल डिज़ाइन की है। इस थ्री व्हीलर रूफ व्हीकल को ई नाम दिया है।
भारत के Designer Harkaranvir ने इसका प्रोटोटाइप पेश किया है, जिसके लिए Harkaranvir को कई अवार्ड्स भी मिल चुके हैं। खास बात यह है कि EAZ electric scooter में पेनारोमिक सनरूफ भी दिया गया है, जिससे स्कूटर चालक व सवारी का धूप से बचाव होगा। गाइस, ये complete vehicle design concept project है, जिसे आप फ्यूचर व्हीकल भी कह सकते हैं। इस व्हीकल का फ्रंट लुक काफी यूनिक लगता है। पैकेज डिटेल देखें तो इस व्हीकल में सिर्फ एक ही आदमी सफर कर सकता है, प्लस वन मॉड्यूलर लेआउट भी दिया गया है। इसके अलावा इस व्हीकल में one W D rear wheel hub mounted electric motor दी गई है। इसके अलावा इसमें लिथियम आयन बैटरी दी जाएगी। EAZ एनवायरमेंट फ्रेंडली व्हीकल है, जिसे लाइट वेट कंपोजिट मटेरियल से बनाया गया है। गाइस, इस व्हीकल को चलाने का एक्सपीरियंस गजब का होने वाला है। EAZ electric scooter 100% connected vehicle होगा, जो built in mobile devices link system के साथ आएगा। डायमेंशन की बात करें तो फैक्ट शीट के हिसाब से व्हीकल की लेंथ 6 feet, width 1 feet, height 5 feet और 4 फीट का व्हील बेस दिया गया है। इसके अलावा स्कूटर के फ्रंट में रीजनरेटिव मोटर दी गई है। इसके अलावा स्कूटर के फ्रंट में एलईडी हेडलाइट, टर्न इंडिकेटर और रियर में एलईडी टेल लाइट दी गई है। गाइस, ये एक प्रोटोटाइप है, या आप इसे Designer की थिंकिंग भी कह सकते हैं। अगर ये व्हीकल भारत में आता है तो ये विदेश की रूफ व्हीकल को टक्कर मार सकता है। भारत के युवा Designer के लिए एक लाइक तो बनता है। TD zero eighteen electric scooter with roof. चीन की स्टार्टअप कंपनी टेजो ने TD zero eighteen code नाम से घरेलू बाजार में इलेक्ट्रिक roof scooter पेश की है। ये एक थ्री व्हीलर स्कूटर है जो विंडशील्ड वाइपर और रूफ के साथ आता है। इस स्कूटर में एक बड़ी सी विंडशील्ड लगी हुई है, ये भी हार्ड टॉप के साथ जुड़ी हुई है। साथ ही हार्ड टॉप के कारण बारिश में भीगने से भी बच सकते हैं। इसके अलावा इस स्कूटर में एक्सप्लोजन प्रूफ कर्व ग्लास दिया गया है जो कभी भी टूटने वाला नहीं है, लेकिन इनके ग्लास में आई प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है। इस स्कूटर में सेल्फ हीलिंग सिस्टम दिया गया है, जिसमें return function, one click repair, forward and reverse, intelligent speed और लाइटिंग बटन दिया गया है। इसके अलावा उसमें ब्लैक डिजिटल डिस्प्ले दिया गया है जो जरूरत की हर चीज दिखाता है। इसके अलावा स्कूटर का फ्रंट और रियर में डिस्प्ले दिया गया है। पावर और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस स्कूटर में डिफरेंट स्पीड की मोटर दी गई है। टॉप स्पीड की बात करें तो इस स्कूटर को 35 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड से दौड़ा सकते हो। TD zero eighteen electric scooter में 72 वोल्ट 20 एच की लिथियम आयन बैटरी दी गई है, जिसे एक बार फुल चार्ज करके 55 किलोमीटर तक नॉन स्टॉप राइड ले सकते हो। इसकी बैटरी को 6 से 8 घंटे में फुल चार्ज किया जा सकता है। इसके अलावा इसके रियर साइड में कार्गो स्पेस भी दिया गया है। डायमेंशन की बात करें तो इस स्कूटर की लेंथ 5 फीट, विड्थ 2 फीट और हाइट 5.5 फीट दी गई है। इसके अलावा स्कूटर के फ्रंट में एलईडी हेडलाइट, टर्न इंडिकेटर और रियर में एलईडी टेल लाइट्स दी गई है। तो दोस्तों, इनमें से कौन सी स्कूटर आपको ज्यादा पसंद आई हमें comment करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल Tech Expert को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Take care, bye.